ओम शांति। तो हम आगे बढ़ते हैं। अम, पिछले सेशन में आपने जाना होगा कि सहनशील आत्मा के लक्षण क्या होते हैं। ठीक है, अगर मैं बार बार एक विचार पर अपने आप को आत्मा देखकर, है ना, अम, स्थित होती हूँ, एकाग्र करती हूँ अपने आप को आत्मा देखकर, है ना, तो मुझे जो है अम, क्या फील होगा, है ना, मेरे मन मन क्या फील करेगा, बुद्धि क्या सोचेगी, निर्णय लेगी, वो आपको जो है आ, पता चला। ठीक है, आपके कर्म जो होंगे वो कैसे होंगे, ठीक है, तो आ, वो आपने जाना सहनशील आत्मा के लक्षण। ठीक है, तो आप फॉर्मेट भी आप समझ चुके होंगे। जब गीता का हम लेंगे तो वहाँ हम गीता के सारांश को लेकर हम एक थॉट आपको प्रेजेंट करेंगे और फिर जो है जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएँगे उसका इलेबरेशन भी आपको जो है मिलता जाएगा। ठीक है, आगे चल के हो सकता है कि कोई भी वीडियोस इस आप ये चैनल में से देख रहे हो वो शायद जो है अपडेट हो, तो उस समय जो है वो पुरानी लिंक आप जो है ये लिंक काम ना करे, तो आपको फिर भी आपको पता है कहाँ जाना है, है ना, यूट्यूब चैनल पे ही जाओगे तो आपको जो है ये सेम वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, सेम सेक्शन के नीचे। ठीक है, तो ये जो है मेडिटेशन सेशन में हम गीता की समझानी लेकर हम कौ, कौन से थॉट पे जो है कंसंट्रेट करेंगे वो जानेंगे। ठीक है, तो हमने लास्ट जो है रिकॉर्डिंग में हमने twenty four sorry twenty seven से थर्टी एट श्लोक्स लिए थे पहले अध्याय के, ठीक है, गीता के। तो इस सेशन में हम ट्वेंटी एट से ट्वेंटी सेवन श्लोक्स लेंगे, है ना, उसका हम जस्ट एसेंस पिक कर रहे हैं। ठीक है, डिटेल में हम तभी समझ पाएँगे जब भी हम जो है इसको पहले एसेंस में जानेंगे। ठीक है, सार से विस्तार होगा। तो यहाँ क्या बता रहे हैं देखो, इसमें बेसिकली जैसे बताया है अर्जुन द्वारा सेना निरीक्षण का प्रसंग। ठीक है, तो 27 से 38 श्लोक में हमने देखा कि अर्जुन जो है, ठीक है, युद्ध के मैदान में अर्जुन जो है उसके उसका मनोबल जो है क्यों कमजोर हो गया उसका कारण जाना। ठीक है, और जो है उसको मनोबल कमजोर होने के कारण उसके शरीर पे उसकी क्या असर हुई, ठीक है, वो हमने जो है एक दृष्टांत लिया। ठीक है, लेकिन पहले जो था, पहले अर्जुन ही था, है ना, पहले तो जोश में आकर जो है उन्होंने बोला कि चलो, है ना, आम, जैसे युद्ध शुरू होने वाला था, ठीक है, पांडवों कौरवों के बीच में, तो उन्होंने क्या कहा कि चलो, है ना, उन, उन्होंने कहा भगवान को कि आम, कि आप जो है युद्ध के मैदान में बीच में जो है मेरा रथ लेके चलिए, दोनों सेनाओं को देखना चाहता हूँ मैं, ठीक है। तो आम, इसलिए उन्होंने धनुष उठाया। धनुष माना हमने पिछले आ, जो है श्लोक में समझे थे, धनुष माना बुद्धि रूपी धनुष, ठीक है, दैहिक पुरुषार्थ रूपी गांडीव धनुष, है ना। तो उसका जो है आ, उसके अंदर जो हौसला था बुद्धि में, ठीक है, तो उस उसका जो पुरुषार्थ था, दैहिक पुरुषार्थ के आधार पर जो था, उसका जो नॉलेज था उसके आधार पर जो है उन्होंने अपनी बुद्धि को रेडी किया, ठीक है, देखने के लिए कि चलो जोश आया उन्होंने विल पावर से आगे बढ़े कि हाँ युद्ध के लिए उन, उनको पता है कि भाई ओके, आम, उनको याद था कि भाई अभी युद्ध का मेन कारण क्या है, मुझे युद्ध क्यों लड़ना है। वो जब बुद्धि में याद था तो वो जो है सब निरीक्षण कर रहे थे, है ना, वो देखना चाहते थे। आम, तो यहाँ उसी के ऊपर ही बात हो रही है कि हम यहाँ से वही ले रहे हैं जैसे ये सब श्लोक्स में आ, वही दिखाया जा रहा है, है ना, कि कैसे पहले जो है जब उसको याद रहता, awareness is the main thing, यहाँ याद रखना है। जब उनकी अवेयरनेस, उनकी स्मृति क्लियर होती है, ठीक है, तो स्मृति जब उनकी क्लियर होती है, उनको पता रहता है कि मुझे युद्ध क्यों लड़ना है, ठीक है, और ज्ञान के आधार पर, तो उनमें जो है वो विल पावर आ जाती है, ठीक है। तो यहाँ वही बताया जा रहा है, आ, पहले पहले जो थे वो आ, उनकी उनका जो दृष्टिकोण था वो अलग था, आ, जो उन्हों क्योंकि उनकी स्मृति ढकी हुई नहीं थी पाँच विकारों से, है ना, उसकी बुद्धि जो है पाँच विकारों से पहले ढकी हुई नहीं थी, ज्ञान युक्त थी, इसीलिए जो है उनमें विल पावर थी और उनमें जो था वो जोश था, ठीक है। तो यहाँ जैसे दिखाया है उत्सुकता पूर्वक खड़े हुए से यहाँ दिखाया हुआ है वो, ये शब्द को देखिए, मैं एक एक ये तो आप बाद में भी पढ़ सकते हो, राइट। जो है इसकी जो लिंक होगी हिंदी और इंग्लिश की, ये जहाँ से मैंने ये लिया है उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तो आप उसको पढ़ भी सकते हैं। लेकिन यहाँ हमारा टाइम शॉर्ट है, राइट, we are doing meditation. तो यहाँ जैसे लिखा है देखो, यु, यु, युद्धु कामान अवस्थितान, है ना, तो युद्ध के लिए जो था अब जो है उत्सुकता पूर्वक जो है खड़े हुए, ठीक है। तो यहाँ वो देखना चाहते थे कि you know उन्होंने खड़े होके उत्सुकता पूर्वक ईगरली, है ना, इन्हें ईगरली एकदम उत्सुकता से जोश था पूरा, है ना, जब बुद्धि में स्मृति थी तब तो बोल रहे थे मुझे देखने दो, ठीक है। यहाँ भी बोला है आ, है ना कि मुझे जो है आप देखने दो, है ना, let me see the warriors, है ना। तो योत्स्य माना न ह म वेशे वीक्षे, ठीक है। तो वो शब्द के आधार पर जो है यहाँ उसका अर्थ बताया गया है, ठीक है। हम ब्रैकेट्स में जो शब्द है वो नहीं ले रहे हैं।
क्लैरिफिकेशन के, जो बोल्ड में ब्लैक कलर के है वही देख रहे हैं, ठीक है। तो अगेन ये कंटिन्यूएशन है ट्वेंटी फोर में भी, है ना, कि दोनों भगवान ने जो है वो दोनों सेनाओं के बीच में उनके रथ को जो है स्थापित किया और उन्होंने जो है जैसे यहाँ दिखाया है, यहाँ जो है क्लियरली दिखाया हुआ है, आ, बताया हुआ है सॉरी, कि उन्होंने आ, बोला कौरवों को देखा, है ना, एकत्र हुए किसको देखा, कौरवों को देखा, ठीक है। आम, और फिर यहाँ जो है ट्वेंटी सिक्स का श्लोक जो है यहाँ जो बता रहे हैं कि यहाँ वर्णन कर रहे हैं कि किस किस को देखा कौरवों के पक्ष में, ठीक है। तो उन्होंने यहाँ बता रहे हैं कि उन्होंने पैटर्नल साइड जो के पैटर्नल जो साइड पे जो खड़े थे, ठीक है, उन्होंने जो है great grandfathers, learned man, babas, maternal uncles, brothers, grandsons, friends, father in law, ठीक है, वो रिश्तेदारों को देखा तो दैहिक दृष्टि परिवर्तन हो गई, ठीक है। तो पहले उनकी आ, कैसी दृष्टि थी जो है वो दैहिक दृष्टि के आधार पर पहले नहीं देख रहे थे जब उनमें जोश था। तो फिर बाद में हमारा जो ट्वेंटी सेवन का श्लोक हमने लास्ट टाइम जो है कवर किया, वहां से अभी यहाँ से स्टार्ट होता है कि भाई दुख क्यों होने लगा, क्योंकि स्मृति चली गई, है ना। स्मृति में क्या याद आ गया, युद्ध का पर्पस चला गया, ठीक है, और जो है आ, ये भूल गए, है ना, क्या पर्पस के लिए मैं यहाँ आया हूँ, और देह के भान में आ गए, ठीक है। तो आज का जो हमारा थॉट है, आपको इसको बेहतर समझना है तो राजयोगा कोर्स कर सकते हैं, अगर नहीं कर रहे हैं तो उसका भी जो है सिस्टमेटिकली यही चैनल पे दिया हुआ है डिफरेंट कैटेगरी में। तो पहला पहले से सिस्टमेटिक राजयोग का कोर्स करोगे तो इसकी गहराई में आप समझ सकते हो, ठीक है। बट अभी के लिए हम एक विचार लेंगे, ठीक है, और दो मिनट के लिए जो है अभी हमें कॉन्टेक्स्ट पता चला कि हमारी लाइफ में भी हम जो है you know जब हम दैहिक दृष्टि के आधार पर नहीं सोचते, कुछ पर्पस के आधार पर सोचते हैं, तभी हम हमारी बुद्धि क्लियर रहती है। जब वो पर्पस भूल जाते हैं, भूल जाता है और हमारी दैहिक दृष्टि आ जाती है, मेरापन आ जाता है, ये मेरा है, है ना, तो फिर हमारे में वो वेस्ट थॉट्स आने लगते हैं, ठीक है। तो आज हम बस वही एक संकल्प रखते हैं, ठीक है, बहुत कॉजुअल फॉर्म में हम करेंगे, अपने आप को आत्मा समझकर, है ना। तो प्रकृति के बीच में जो है आप अपने आप को एक beautiful point of light star जो है विजुअलाइज कर सकते हो। नहीं विजुअलाइज नहीं कर पा रहे हो तो सामने स्क्रीन पे जो दिखाया है आपको वहां आप कंसंट्रेट कर सकते हो, ठीक है। हाँ, तो और फिर आप जो है कोशिश कर सकते हो अपने अंदर भी जो शक्ति है जो मस्तक के बीच में बैठती है, तो उसको जो है आप जैसे कि दिया लगाते हो अपने विचार से, जैसे कि दिया जला दो, प्रज्वलित कर दो, अवेयरनेस में लेके आओ, ठीक है। तो पूरा समय हम शरीर की भान में रहे हैं इसलिए वो अवेयरनेस नहीं आ रही है।
तो अभी सिर्फ हम दो मिनट, जैसे हमने टेन टाइम्स विचार करने का जो नियम रखा है, तो वो नियम को हम फॉलो करेंगे। ठीक है, वो बिंदी को, स्टार को देखते हुए, ठीक है, एक एनर्जी को महसूस करते हुए, अगर देख नहीं पाते हैं तो एटलीस्ट महसूस करें। ठीक है, आप आप शरीर से अलग एक आत्मा हो और ये विचार करेंगे। ठीक है, मैं पवित्र विचार करने वाली पवित्र आत्मा हूँ। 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 मैं पवित्र विचार करने वाली पवित्र आत्मा। आप चाहे तो इसको बार बार जब तक आप चाहे उतना कंटिन्यू कर सकते हैं और फिर जो है आप अपने दिनचर्या में आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन पूरा दिन याद रखेंगे कि ये स्मृति रहेगी पूरा दिन हमें कि मैं एक पवित्र आत्मा हूँ, पवित्र विचार करने वाली पवित्र आत्मा। ओम शांति।